नमस्ते दोस्तों कैम्स हो मजामा मैं संजय नूटेरिस का अडेनिंग और आपका स्वागत करता हूँ आज मैं अपने ग्राफ्टेड अडेनियम जो मैंने कुछ ग्राफ्ट किये थे फरवरी में उनका अपडेट देने चाहरा हूँ कि किस तरह चल रहे है और क्या कंडिशन ह है उनकी और हमें ग्राफ्टेड अडेनियम की टेप्स से बता जाओंगा थोड़ी बहुत गर्मियों में कैसे हम देखवाल करें तो आप मेरे वीडियो में लाश्ट तक बने रहे हैं और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर द पूरा तो यह देखिए इनमें मैंने फरवरी में ग्राफ्टेंग की थी और देखें कल्या भी स्टार्ट हो गई है कि तीन ब्रांच पर एक यह दो और यहां पर तीन तो यह जिकल刃 निकल के आई है इस पर फैप तो तीनों पर देखें कितनी ज्याधा बनी हुई है हैом कि तो-चैसरा च्छू प्लांट हमारा रहता है ग्रैप्टिंग के लिए मैचुर प्लांट प्रम्म अफ़ एंद य सताकर चल्द आती यह देखिए यहां पे इस पर भी देखिए यहां पे three branching नेन फिर भी क्लिय देख्शन भी थे ऐख्यों जुञें anx Taliban है ऊar स्टार्ट हो गई है देख सकते हौँ अ ज़िए यहां पे इस प्लांट चुर्श ऐग बहुते हो अब कभ ली इस प्लांट पे धिक एक प्लांट है यहां ना तो इस देखित अमस्द फ्लो फिरवरी बस उस सब निदिए ये वह ला प्लांट बी फर्वरी में किया है यह दोनों कि तो प्लांट की क्राफ्टिंग करते समय आपको एक बात का एक त्यान रखना पड़ता है आपको कि जो हमारे यहां का बातावरन होता है उसमें थोड़ा सा मतलब कि नमी जैसा होना चाहिए ज्यादा इस टाइम तो यसे तूप में हम ग्राप्टिंग करेंगे तो हमारी ग्राप्टिंग सक्सस नहीं होगी तो क्यों नहीं होगी क्योंकि कि गर्मियों में क्या है कि जो हमारी ग्रापटिंग के लिए हम जो बटन करें स्फेर है फिर दो इस पर ज्वेध्वा पाई उसमें जो नमी रहती है रहती कि फिर यह ग्राप्टिंग फैल हो जाती है तो हमसी CC पर इस उसको दोप ना लगी। जब तक आपकी सुक्सेस ना होचाहें, तक उसको दूप नहीं लगनी चाहें 이것ों मेरे ये प्लांट है। उसके बाद प्लांट में और उसके बाद मैंने ट्रैप भी हटा जी थी थोड़ा सा आयप उटाव दीख रहा था और फूज टैप मैंने हटा दी तो यह दिखे यह सब है वह बर्सात में मैंने ग्राफ्ट किये थे यह प्लांट है तो उनकी ब्रांच ले लेकर मैंने कट कर दिये और यह म दूसरा और दोसरा काई पीकनि नहीं के क्लिया तो सğक ऑन रही है और यह पर इस प्लांट के भी मैंने बर्साथ में तो यह दो ब्रांच की और यह दो ब्रांच अभी फरवारी- किया यहां पर बड़ा प्लांट है इस पर मैंने ग्राफ्टिंग की थी यहां पर वी ग्राफ्टिंग की थी पर सक्सेस नहीं हुई और यहां पर देखें यह फ्लेट ग्राफ्टिंग की थी इस पर तेन ब्रांच निकल के आई यहां पर फ्लेट ग्राफ्टिंग की थी और यहां यहां पर फ्लेट ग्राफ्टिंग की थी यह यहां पर यह सक्सेस हो गई थी पर मैंने क्या किया कि मैं एक पर पानी दे रहा था तो मेरा हाथ लग गया तो यह निकल गया यहां से यहां पर यह देशी वाले की ब्रांच निकल के आएगा तो मैं ऐसे रहने दूँगा फिर से अगर टाइम मिलेगा बरसात में बरसाते पहले पहले तो मैं कर दूँगा यह देखे यहां पर पी ग्राफ्टिंग की मैंने यह यह भी फरवरी में की है इसमिलती प्लांट में करिया आ रही है तो सबीसमें लोग आप इसमें फर्टिलाजर की बात करूं तो आप एपिके उनिस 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 दे सक्ते हो आप ढिए के कुछ दाने भी डाल सक्टे हो और वर्वी कंपोस्ट भी दे सकते हो NPK 19.19.19 का आप स्प्रे कीजिए तो गोवत अच्छा रहेगा प्लांट के लिए और अब स्प्रे करें तो आप मॉर्निंग के टाइम करें यही इवनिंग के टाइम जब दूप ना हो दूप में आप स्प्रे करोगे तो फिर क्या है कि ब्लांट की पतिया है वो खराब हो जाएगी इस पर पानी गिरा रहेगा और दूप पड़ेगी तो फिर गलने लगेगी और कभी-कभी तो ब्रांच भी खराब हो जाती तो इसलिए आप दूपने स्प्रे मत कीजिए तो आपका और कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछिए और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राब कर दीजिए और अपने दूस्तों के साथ यह वीडियो शेयर करना मत भूलिए का देखिए यह सब मैंने ग्राप्ट किये प्लांट है और यहां पर देशी वाले पर देखिए मैंने ग्राप्ट किया था छोट इसी ब्रांज ले यह देखिए तो इन में भी कल गया आप खिलने वाली है तो आज के लिए इतना ही ओके फ्रेंट्स बाइच